केंद्र की मौजूदा NarendraModi सरकार ने अपने दूसरे कार्यकाल के भी 100 दिन सफलतापूर्वक पूरे कर लिए हैं और 100 दिन का ये सफ़र किस तरह का रहा और इसमें किस तरह जो है वो सफलता के कई कीर्तिमान स्थापित किए गए, इन तमाम चीज़ों पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है केंद्रीय मंत्री GirirajSingh जी। सर, पहले तो 100 दिन सफलतम आप लोगों ने पूरे किए हैं, उसके लिए बहुत बहुत बधाई। इन तमाम 100 दिनों के सफ़र को आप कैसे देखते हैं?
देखिए, केवल सौ दिनों से इसको नहीं नहीं गिनने की जरूरत है। चेरेवती चेरेवती का नारा हमारे पूर्वज दिया करते थे। मोदी सरकार 2014 से देश के विकास को चेरेवती चेरेवती स्वास्थ्य के क्षेत्र में, क्या किसी ने सोचा था? हमारे बच्चे कह रहे हैं गुलामी। किसी ने सोचा था कि पांच लाख का आयुष्मान भारत का कार्ड मिलेगा? किसी ने सोचा था कि गरीब को गैस मिलेगा? किसी ने सोचा था कि शौचालय होगा, बिजली होगा? आज हम एक तरफ गरीबों के हित के लिए काम कर रहे हैं, गरीबी के खिलाफ लड़ाई लड़ रहे हैं, दूसरे तरफ विकास की गति को अपने संसाधन के मुताबिक तेजी से बढ़ा रहे हैं। इसलिए हम इसे सौ दिनों के साथ चेरेवती चेरेवती को जोड़ते हैं।
अब अगला 100 दिनों का जो लक्ष्य होगा, चूंकि आप लोग इतना बड़ा लैंडमार्क एक तरह से कश्मीर मामले को लेकर के स्थापित कर चुके हैं कि तमाम राजनीतिक राजनीतिक दलों की जो राजनीतिक दुकान है उस पर अब ताला लगने की नौबत आई है, अब आगे क्या और लक्ष्य होगा?
जब आप बोर्ड को देखेंगे, बोर्ड को देख करके राजनीति करेंगे, तब आपको घाटा और नुकसान फायदा का हिसाब करना पड़ेगा। जब देश को देखेंगे और देश के लिए करेंगे तो अच्छा होगा, जैसे मोदी जी ने किया है गरीबों के हित के लिए, समाज के हित के लिए, हर क्षेत्र में आगे बढ़े।
लेकिन हमारे पड़ोसी मुल्क को ये तमाम चीजें अच्छी नहीं लग रही है।
हमारा कसैया के शराब ने कहीं गाय मरा है, वो नहीं अच्छा लगा तो अपना चद्दर तान के सोए। और ImranKhan और Pakistan के न चाहने और चाहने से हम अपने देश की एकता, देश का अमन चैन, देश का विकास तेजी से हम चलाते रहेंगे। हमारे प्रधानमंत्री ने कहा था, अगर Pakistan को हमसे लड़ना है तो लड़े गरीबी से, विकास से। हम चंद्रयान जा रहे हैं, वो फटेहाली की जिंदगी में जी रहा है, दर दर की ठोकरें खा रहा है और बहुत खुश होता है तो गधा चाइना भेज देता है। इसलिए लड़ाई दोनों की सोच में अंतर है। हम देश के अंदर में कभी आतंकवाद को प्रश्रय नहीं देते, वो देश के अंदर में आतंकवाद का जखीरा पालता। अगर कोई गलत स्टेप उठाया बुरी नजर से तो Pakistan की हालत भस्मासुर की तरह होगा।
एनआरसी भी आप लोगों का एक मास्टर स्ट्रोक कहा जा रहा है, जिसको लेकर के तमाम जो राजनीतिक दल हैं आपकी भूमिका पर सवाल उठा रहे हैं, घेरने की, की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन उसकी जो औचित्य है, जो उसकी एक राष्ट्रीयता के संदर्भ में जो भूमिका है, उस भूमिका पर कोई चर्चा नहीं कर रहा है।
मैंने कहा कि मेरे, मेरे प्रधानमंत्री, मेरी सरकार के सामने वोट नहीं है, देश है। आज हमारा जनसंख्या विस्फोट इस कदर बढ़ रहा है, ये बात आज हम नहीं कह रहे हैं। श्रीमती गांधी इकहत्तर में बोली थी कि हमारी जनसंख्या विस्फोट इस कदर बह रहा, बढ़ रहा है कि हमें जो घुसपैठिए हैं उसका भार हम सहन नहीं कर पाएंगे, लेकिन उनकी राजनीतिक इच्छा शक्ति नहीं था। यार बीस, बीस आदमी करोगे तो हम नहीं करने वाले हैं, तुम लोग एक एक दिन भर बोलते, उनकी इच्छा शक्ति नहीं थी, नहीं हुआ।
तो देखिए, निश्चित तौर पे केंद्रीय केंद्रीय मंत्री ने साफ तौर पे कहा है कि BJP वोट की राजनीति नहीं करती है। अगर वोट की राजनीति जो है वो BJP का कभी भी कभी भी लक्ष्य नहीं रहा है और इसी लक्ष्य के साथ BJP आगे भी बढ़ते रहेगी और आगे भी हर वो तमाम फैसले जो जनहित से जुड़े हुए हैं उन फैसलों को लेने से, से कभी भी केंद्र सरकार पीछे नहीं हटेगी। सहयोगी मनोज के साथ नवनीत कुमार, एबी न्यूज, patna.